TRS कालेज के प्राचार रामलाला के खिलाफ SC8 के तहत प्रक्रण दर्ज छात्र से मारपीट का है आरोप प्रदेश के सबसे वड़े महाविद जयले में सेख रीवा का TRS कालेज एक बार फिर से चर्चा में इस बार दो छात्रों की आपसी लड़ाई नहीं बलकि TRS कालेज के वरसों तक प्रभारी प्राचार रहे रामलला शुकला और इसी कालेज में पढ़ने वाले B.A. 6 सेमेस्टर के चात रामलखन साकेत के बीच का है हम आपको बता दें पूरा मामला क्या है कालेज का चात रामलखन B.A. 6 सेमेस्टर में पढ़ा करता था रामलखन के अंसार 28 जून 18 को उसका रिजल्ट वेबसाइड में आया जिसमें वा पास था उसने इसी आधार पर B.A. में दाखले का फॉर्म भर दिया जब वेरिफिकेशन का नंबर आया तब कालेज प्रसासन उन्हें चक्कर पर चक्कर लगवाने लगा और उसको फेल कर दिया जिससे खपा होकर रामलखन ने तातकालिन प्राचार रामलला के खिलाप सीम हेलफ लाइन में शिकायत कर दी जिसके चलते रीवा की सिविल लाइन पुलिस ने प्रक्रण दर्श करके मामले को विवेशना में ले लिया है अब सारा मामला पुलिस के जाच के बाद ही इस पस ठोप आएगा फिलहाल रीवा शहर में यह प्रक्रण काफी सुर्खियों में है रीवा दर्शन के टीम ने राम लखन से घटना के बारे में बातचीत की आईए आपको सुनाते हैं छात राम लखन क्या कह रहा है यह फाई यार दर्श यह करवाएंगा हमारे साथ मार प्रीट हुआ कौन किया था? राम लाला सुकला जीने कौन है? यह प्राचारी है क्या मामला था? कुड़ा मामला बताओ मामला यह था कि जब रिजल्ट आया था तो हमने पास हुए थी हमारा वेबसाइट में रिजल्ट आया था 36 2018 के उसी अधार पर मैंने व्येड में रिस्ट्रेशन कराए और वेरिपिकेशन कराए वेरिपिकेशन के लिए जा रहा है थी टी आरस कालेज में तो हाँ जातिवादी चलती थी वेरिपिकेशन लेट किया जाता था तो हम कई बार चकड़ काटे चकड़ काटे काटे एक राउंड पूरा निकल गया जब जाने के इड़िशन नहीं हो पाएगा तो हमने CML प्रान कंप्रेशन कर दिये तु हमारा रिजर्ट सिंज करके हमको पूरग बना करके पेपर बार बार फिलबाने लगे जा हुने बोले कि पूरग नहीं पास होगे बोले कि आम मार सिट डीजिये तो आपने रिपोर्ट दर्ज कराई है रिपोर्ट उसके धंकी देते थे जाथ उसके पहले रिपोर्ट दर्ज करवाई कहे थे था तो सिंपल अवेदान ले लिए गया था अफायार नहीं किया गया था तो अब जब वह भोपाल तक गये तो फे अफायार हुआ और अब कारवाही शुरुत हो गए दियारेस कॉलेज में पढ़ने वाले चात राम लखन की शिकायत पर रीवा के सिविल लाइन पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर लिया है पूरा मामला विवेशना में ले लिया गया है कुछ यह कहना है सिविल लाइन टी आई ससी कान चौरसिय का आईए आपको सुनाते हैं टी आई सिविल लाइन प्रकरण के बारे में क्या बता रहे हैं यह फर्यादी राम बदन साकेत जो पॉलेज पी आरेस का स्टुडेंट है उसकी दरफ से शिकायत दर्ज कराई गई है इसमें भी विवेशना चल रही है पॉलेज की तरफ से कुछ प्रतिनी दी आयत है जिनका एक कहना है कि यह शिकायत जो इसमें तरजी कराई है अभी जब तक इसकी विवेशना पूर नहीं हो जाएगी तब तक इसकी निशकर्स के बारे में जुछ कहना मुनासिब नहीं होगा तक इसकी जारी है सदी जो कत्य है वो सामगे लाए जाएंगे तो उसके बाद उसका है जाएगी तो उसके बाद उसका है